नमस्कार, आवाज़ डेली हर्षित टीवी में आपका स्वागत है। मैं विश्वेंदु जयपुरियार आज फिर मैं पहुंच गया हूं एक व्रती के घर में, क्योंकि आज छठ महापर्व का दूसरा दिन है और सबसे बड़ी बात है कि आज खरना है। आज व्रती जो है, आज खरना का प्रसाद जिसमें खीर बनता है और कहीं-कहीं आटे की रोटी भी बनती है, उसे वो ग्रहण करेंगी। उसके बाद उनके 36 घंटे का निर्जला व्रत शुरू हो जाएगा। और ये निर्जला व्रत जो है, मैं आपको बता दूं, ये शनिवार सुबह के अर्घ के बाद ही उनका टूटेगा। तो काफ़ी कठिन पर्व है, आस्था का महापर्व इसे कहते हैं। तो हम इनसे समझेंगे। मैं एक बात आपको और बता दूं कि पुराने समय से ही खरना प्रसाद को लेकर कई तरह की बातें कही गई हैं, क्योंकि व्रती जो है वो इस प्रसाद को सूर्य भगवान को अर्पण कर उसके बाद ग्रहण करती है। तो कहा जाता है इस प्रसाद को खाने से या ग्रहण करने से नई ऊर्जा का संचार होता है। तो बहुत महत्व है इस पूजा का, इसके प्रसाद का जो बेहद साफ सफाई के साथ बनता है। तो आइए एक व्रती से मिलते हैं और इनसे जानते हैं कि कैसे वो इस प्रसाद को बना रही है और क्या-क्या तैयारियां हो रही है। तो हम आ चुके हैं एक व्रती के घर में, पूरी तैयारियां चल रही है। जैसा कि आप देख सकते हैं, चढ़ा हुआ है, ये खीर बनने की तैयारी हो रही है, जो खरना का महाप्रसाद कहा जाता है। तो इनसे जानेंगे कि ये प्रसाद को कैसे ये बना रही हैं और आज क्या होगा। स्वागत है आपका आवाज़ डेली हर्षित टीवी में। आपसे जानना चाहते हैं कि ये जो प्रसाद आप बना रही हैं, इसका क्या विधि है और कैसे बनाती है, कितना साफ सफाई का ख्याल रखा जाता है इसमें?
ये प्रसाद हम लोग बहुत शुद्धता के साथ बनाते हैं और बनाने के बाद इसमें थोड़ा गंगा जल भी डाल देते हैं। और ये प्रसाद आज हम खरना में चढ़ाएँगे और इसके बाद चढ़ाने के बाद इसको हम ग्रहण करेंगे। जल इस ग्रहण करने के बाद आज के पूजा के बाद छत्तीस घंटा के का उपवास शुरू हो जाएगा। उसके बाद शनिवार को प्रातः अर्घ के साथ पूजा का समापन होगा। और
तो ये जो प्रसाद आपका बन रहा है, इसके अलावा और भी कोई प्रसाद बनेगा कि सिर्फ यही बनता है?
नहीं, आज का खरना का ये प्रसाद है। आज खरना में हम लोग खीर बनाते हैं, गुड़ का खीर। और कल पहली अर्घ के दिन हम लोग पकवान बनाते हैं, ठेकुआ बनता है और चावल के आटा का लड्डू बनता है।
अच्छा, आपसे समझना चाहेंगे कि कहीं-कहीं खरना के प्रसाद में खीर के साथ आटे की रोटी भी दी जाती है।
हाँ, रोटी भी चढ़ता है सूर्य भगवान को। खरना में कहीं कहीं रोटी भी चढ़ता है, हम लोग भी चढ़ाते हैं रोटी।
अच्छा, तो वो फिर जो लोग आते हैं घर में, जिनको आप बुलाते हैं इस प्रसाद को लेने के लिए, उनको भी वो रोटी दी जाती है खीर के साथ?
हाँ, खीर के साथ दी जाती है। सभी को थोड़ा थोड़ा टुकड़े में तोड़ तोड़ करके भी देते हैं और नहीं तो हम एक एक भी दे देते हैं।
तो ये पूजा आपका कितने बजे होगा, खरना पूजा, जब आप इस प्रसाद को ग्रहण करेंगी?
ये हम छः से सात के बीच में हम लोग खरना करेंगे, उसके बाद प्रसाद ग्रहण करेंगे।
अपना नाम बता दीजिए।
मेरा नाम उमा है।
बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थी उमा व्रती, जो चौथे साल ये पूजा कर रही है और इन्होंने हमें बताया कि कैसे इस प्रसाद को बनाया जाता है। अगली बार फिर मिलता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।